एक पल एक दिन को बदल सकता है, एक दिन एक जीवन को बदल सकता है और एक जीवन इस पूरी दुनिया को बदल सकता है। क्रोध को प्यार से, बुराई को अच्छाई से, स्वार्थ को उदारता से और झूठे व्यक्ति को सच्चाई से जीता जा सकता है। पूरी दुनिया में इतना अंधेरा नहीं है कि वे एक मोमबत्ती की रोशनी को मिटा सके। जिस व्यक्ति का मन शांत होता है, जो व्यक्ति बोलते और अपना काम करते समय शांत रहते हैं, वह वही व्यक्ति होता है जिसने सच को हासिल कर लिया है और वह दुख तकलीफ से मुक्त हो चुका है। ज्ञानी व्यक्ति कभी नहीं मरते और जो नासमझ हैं वे तो पहले से ही मरे हुए हैं। सब कुछ समझने का अर्थ है सब कुछ माफ़ कर देना। प्रसन्नता का कोई मार्ग नहीं है, प्रसन्नता ही स्वयं मार्ग है। शांति अंदर से आएगी, इसे बाहर मत ढूंढो। बुराई अवश्य रहना चाहिए, तभी तो अच्छाई इसके ऊपर अपनी पवित्रता साबित कर सकती है। अतीत में ध्यान केंद्रित नहीं करना, ना ही भविष्य के लिए सपना देखना, बल्कि अपने दिमाग को वर्तमान क्षण में केंद्रित करना। जिस प्रकार लापरवाह रहने पर घास जैसी नरम चीज़ की धार भी हाथ को घायल कर देती है, उसी तरह से धर्म के वास्तविक स्वरूप की पहचानने में हुई गलती आपको नरक के द्वार पर पहुंचा सकती है। बुराई अवश्य रहना चाहिए, तभी तो अच्छाई इसके ऊपर अपनी पवित्रता साबित कर सकती है। यह सोचना अत्यंत हास्यास्पद है कि कोई दूसरा व्यक्ति आपको खुश या दुखी कर सकता है। गुस्से को अपने भीतर रखना ऐसा ही है जैसे आप जहर तो खुद पिएं और किसी दूसरे आदमी के मरने की उम्मीद करें। जिस व्यक्ति के विचार मैले हैं, जो लापरवाह है और धोखे से भरा हुआ है, वह गेरुआ वस्त्र कैसे पहन सकता है? वह व्यक्ति जिसने खुद पर नियंत्रण हासिल कर लिया है, सच्चा है, वह व्यक्ति गेरुआ वस्त्र पहनने के लायक है।